Hi guys welcome to my channel Tamanna's Cakes corner. आज हम देखेंगे केक बनाने के लिए हमें कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। आपको सभी चीज़ों की मैं डिटेल में इंफॉर्मेशन दूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और कमेंट कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो को शुरुआत करते हैं।
cakematerials में हम शुरुआत करेंगे टर्न टेबल से। टर्न टेबल सब में ज़रूरी इक्विपमेंट है केक बनाने के लिए। आपको मार्केट में बहुत अलग अलग टर्न टेबल्स देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि metal turn tables, wooden, plastic turn tables. तो बिगिनर्स लोग जो है वो प्लास्टिक के टर्न टेबल्स यूज़ कर सकते हैं। जो लोग हेवी और एडवांस केक्स बनाते हैं उनके पास इस तरह का मेटल या स्टील टर्न टेबल चाहिए। टर्न टेबल के बाद बारी आती है बीटर की, इलेक्ट्रिक बीटर। आप कोई भी ब्रांड का इलेक्ट्रिक बीटर यूज़ कर सकते हो। आपके बीटर की वैट कैपेसिटी साढ़े चार सौ से पाँच सौ वैट होनी चाहिए। बीटर के बाद हम बात करेंगे मोल्ड्स के बारे में। मेरे पास यहाँ कुछ मोल्ड्स हैं। ये देखिए, ये है बारबी का हाफ़ के जी का मोल्ड है। इसमें बड़ी साइज़ भी होती है वन के जी बारबी मोल्ड की। फिर इसके बाद मेरे पास कुछ राउंड मोल्ड्स हैं। ये है वन फोर्थ के जी राउंड मोल्ड, हाफ़ के जी, वन थर्ड के जी, वन के जी और ये जो बड़ा वाला है ये टू के जी राउंड मोल्ड है। राउंड मोल्ड्स में ये बेसिक है सब। राउंड मोल्ड्स के बाद हम बात करेंगे कुछ स्क्वायर मोल्ड्स की। मेरे पास ये तीन स्क्वायर मोल्ड है, ये बेसिक स्क्वायर मोल्ड्स हैं। जो सब में छोटी साइज़ है वो वन फोर्थ के जी केक के लिए है, जो मीडियम साइज़ है वो हाफ़ के जी केक के लिए और जो बड़ी वाली है वो वन के जी केक स्क्वायर टिन है। ये तीन square tins basic square tins है। इससे भी बड़े साइज़ में आपको मार्केट में मिल जाएंगे। स्क्वायर टिन्स के बाद आजकल मार्केट में हम ऐसे वाले टिन्स देखते हैं। ये है डोम शेप्ड टिन्स, इससे हम डोम शेप्ड केक्स बना सकते हैं। ये है हाफ़ के जी और ये है वन के जी डोम टिन। मेरे पास ये दो बेसिक साइजेस है डोम टिन्स में। तो ये है पैलेट्स के बारे में हम बात करें तो मेरे पास ये थ्री इन वन पैलेट का सेट है। इसमें थ्री पैलेट्स आते हैं। ये जो है वो ट्रायंगुलर पैलेट है, उसके बाद ये सेकंड वाला है ऑफसेट पैलेट और जो ये है नॉर्मली हम जो यूज़ करते हैं वो थर्ड वाला पैलेट है। आपके पास ये थ्री पैलेट्स होना बहुत ज़रूरी है। आपको केक को अगर अच्छी वाली फिनिशिंग देनी होगी तो आपके पास ये थ्री पैलेट्स होना बहुत ज़रूरी है। अगर स्पैचुलास के बारे में हम बात करें तो मेरे हिसाब से फुल्ली सिलिकॉन स्पैचुलास बहुत अच्छे होते हैं। ये बिल्कुल बेंड नहीं होते और इसके टिप्स जो है बहुत फ्लेक्सिबल होते हैं, जिससे आपको केक बनाने में बहुत आसानी होती है। तो फुल्ली सिलिकॉन स्पैचुलास आपको मार्केट में बहुत कम रेट में और ईज़िली अवेलेबल हो जाएंगे। अगर केक प्लेन करने के लिए स्क्रैपर्स की बात करेंगे तो आपके पास ऐसा प्लेन स्क्रैपर होना बहुत ज़रूरी है और साइड में केक डिज़ाइनिंग करनी होगी तो ये थ्री इन वन स्क्रैपर सब में बेस्ट हैं। आपको लोकल स्टोर पे या कहीं ऑनलाइन स्टोर पे ये मिल जाएंगे थर्टी या फोर्टी रुपीज़ में। और ये तीनों अलग अलग साइजेस में आते हैं और सब में छोटी साइज़ ये है। इसको तीनों साइड पे अलग अलग डिज़ाइंस होती हैं। आप आपको जैसी चाहिए वैसी डिज़ाइन बना सकते हैं। ये देखिए, इसे तीनों साइड पे अलग अलग डिज़ाइंस भी है। तो ये थ्री इन वन स्क्रैपर बहुत यूज़फुल है।
Cakes में हम अगर कप केक्स की बात करेंगे, कप केक बनाने के लिए आपके पास ये सिक्स इन वन मोल्ड होना बहुत ज़रूरी है। ये मोल्ड बहुत यूज़फुल है, सिक्स इन वन है ये मोल्ड। और इसमें हमें लाइंस करने के लिए ये कुछ कप केक लाइनर्स है, आपको ये मार्केट में मिल जाएंगे। एक पैक में हंड्रेड लाइनर्स होते हैं। तो ये सेट आपके पास होना बहुत ज़रूरी है, कप केक लाइनर्स और six in one cup cake mould. तो केक डेकोरेशन के लिए हम जो यूज़ करते हैं न्यूट्रल जेल, कोको जेल, ये है मेरे पास कोको जेल। हम ये चॉकलेट केक के लिए यूज़ करते हैं। चॉकलेट केक के ऊपर हमें ग्लेजिंग करने के लिए कोको जेल की ज़रूरत पड़ती है। ये वन के जी का पैकेजिंग है, आपको छोटे पैकेजिंग भी मिल जाएंगे मार्केट में। कोको जेल के बाद हम बात करेंगे न्यूट्रल जेल के बारे में। ये न्यूट्रल जेल का अप्रॉक्सीमेट टू पॉइंट फाइव के जी का कैन है। आपको इससे छोटे वन के जी, हाफ़ के जी के कैंस भी मार्केट में मिल जाएंगे। न्यूट्रल जेल में हम जेल कलर्स यूज़ करके किसी भी कलर का जेल बना के केक पे डेकोरेशन कर सकते हैं। ये हो गया neutral gel. Neutral gel market में आपको इजीली मिल जाएंगे। न्यूट्रल जेल में हम जो कलर्स यूज़ करते हैं उन्हें जेल कलर्स कहते हैं। ये मेरे पास कुछ जेल कलर्स है, देखिए ये शेफ मास्टर कंपनी के जेल कलर्स है। आपको न्यूट्रल जेल में जेल कलर का होना बहुत ज़रूरी है। फूड कलर्स हम जेल में नहीं यूज़ कर सकते, जेल कलर चाहिए हमें जेल के लिए। तो ये हो गए जेल कलर्स। और मेरे पास कुछ फूड कलर्स भी हैं। ये ब्लैक एंड वाइट कंपनी के फूड कलर्स हैं। हम इसे क्रीम में या बेस में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। फूड कलर्स ये हो गए। तो फूड कलर्स के बाद मेरे पास कुछ एसेंस भी है। मैजिक कंपनी के एसेंस मैं यूज़ करती हूँ। तो ये देखिए रसमलाई का एसेंस है, ऐसे बहुत अलग अलग एसेंस आपको देखने मिल जाएंगे। तो ये हो गए हमारे एसेंस, कलर्स और ये कुछ जेल्स हैं मेरे पास। Black forest cake, white forest cakes बनाने के लिए हमें कंपाउंड्स की ज़रूरत पड़ती है या फिर चॉकलेट गार्निशिंग के लिए हमें कंपाउंड्स की ज़रूरत पड़ती है। ये मेरे पास कोलेट कंपनी का डार्क कंपाउंड है और कोलेट कंपनी का वाइट कंपाउंड है। मैं कोलेट कंपनी के कंपाउंड्स यूज़ करती हूँ। आपको मार्केट में मॉर्डे, कोलेट ये कंपनीज अवेलेबल हो जाएंगी। आइस केक्स बनाने के लिए हमें व्हिपिंग क्रीम की ज़रूरत पड़ती है। मैं ट्रॉपोलाइट कंपनी की व्हिपिंग क्रीम यूज़ करती हूँ। यह है ट्रॉपोलाइट व्हिपिंग क्रीम। आपको मार्केट में बहुत अलग अलग व्हिपिंग क्रीम्स मिल जाएंगी, जैसे गोल्डन मार्क, ट्रॉपोलाइट, ट्रफलाइट, सनराइज़, ये सब व्हिपिंग क्रीम्स है। आप कोई भी non dairy whipping cream use कर सकते हैं केक्स बनाने के लिए। अगर प्रीमिक्स के बारे में बात करेंगे तो मैं सनराइज़ कंपनी का प्रीमिक्स यूज़ करती हूँ। यह है सनराइज़ का वैनिला प्रीमिक्स फाइव के जी और यह है सनराइज़ का चॉकलेट प्रीमिक्स फाइव के जी। आपको लोकल मार्केट में अलग अलग प्रीमिक्स देखने मिलेंगे, जैसे प्रिस्टाइन, डिलीशियस या रिच। आप कोई भी प्रीमिक्स यूज़ कर सकते हैं।
स्प्रिंकल्स की हम बात करें तो मेरे पास बहुत सारे अलग अलग स्प्रिंकल्स हैं, आपके पास भी होंगे। अगर आप केक मेकिंग में इंटरेस्ट रखते हो तो आपके पास स्प्रिंकल्स होना बहुत ज़रूरी है। ये है जो बेसिक स्प्रिंकल्स है, ये सिल्वर स्प्रिंकल्स है बेसिक, जो सभी लोग यूज़ करते हैं केक्स के लिए, और ये गोल्डन स्प्रिंकल्स है। अगर हम बड़े स्प्रिंकल्स में बात करेंगे तो मेरे पास गोल्डन स्प्रिंकल्स है बड़े वाले। इसके बाद ये देखिए, ये भी गोल्डन स्प्रिंकल्स है। ये कुछ कलर फिलिंग्स है मेरे पास केक डेकोरेशन के लिए, और ये कुछ ब्लैक फिलिंग्स हम जो चॉकलेट केक पे यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गए मेरा स्प्रिंकल कलेक्शन है। ये मेरे पास कुछ चोको चिप्स हैं जो हम ब्लैक फॉरेस्ट केक्स में वगैरह यूज़ करते हैं। ये वाइट चोको चिप है।
तो ऐसे बहुत सारे स्प्रिंकल्स आपको लोकल मार्केट में, ऑनलाइन स्टोर्स पे मिल जाएंगे। ये हो गए गोल्डन, कलरफुल और बहुत अलग अलग स्प्रिंकल्स हैं मेरे पास। तो इसके बाद हम बात करेंगे नोज़ल्स के बारे में। मेरे पास नोज़ल ज़्यादा नहीं है, बट मैं कुछ स्पेसिफिक नोज़ल्स यूज़ करती हूँ। ये नोज़ल मैं ज़्यादातर मेरे डिज़ाइंस में यूज़ करती हूँ। ये नोज़ल का कोई नेम या नंबर नहीं है, आप देख सकते हैं ये नोज़ल। और बिगिनर्स के लिए वन एम और टू डी ये दो नोज़ल्स बहुत यूज़फुल है। और कुछ स्पॉट नोज़ल्स भी हैं मेरे पास। केक के ऊपर जो हम फ्लावर्स बनाते हैं वो फ्लावर्स डेकोरेशन के लिए हमें केक डस्ट कलर्स की ज़रूरत पड़ेगी। यह है केक डस्ट कलर्स पिंक और पर्पल। ये डिवाइन कंपनी के डस्ट कलर्स हैं। आप केक डेकोरेशन पे डस्ट कलर्स का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप फ्लेवर केक्स बनाते हो, मैंगो, पाइनएप्पल, स्ट्रॉबेरी, ऑरेंज, जो कोई भी फ्लेवर केक्स आप बनाते हो, आपको फ्लेवर केक बनाते वक्त फ्लेवर क्रश की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ मेरे पास मलास कंपनी के स्ट्रॉबेरी, पाइनएप्पल और मैंगो के क्रश बॉटल्स हैं। ये छोटे पैकेजिंग है, आपको इसमें बड़े पैकेजिंग भी मार्केट में मिल जाएंगे।
केक डेकोरेशन के लिए आपको रोज़ या फ्लावर बनाना हो तो आपके पास ये रोज़ नेल होना बहुत ज़रूरी है। रोज़ नेल की हेल्प से आप आपको जो चाहिए फ्लावर बना सकते हैं। आजकल मार्केट में पिनाटा केक्स बहुत ट्रेंड में चल रहे हैं, तो पिनाटा केक बनाने के लिए आपके पास ऐसे पिनाटा मोल्ड होना ज़रूरी है। ये है हार्ट शेप्ड पिनाटा, ये फुल्ली सिलिकॉन मेड रहता है, ये बिल्कुल रबर के जैसा होता है। ये है जेम शेप्ड पिनाटा, आप अंदर से देख सकते हैं इसका शेप बिल्कुल जेम शेप्ड है। तो ये हो गए पिनाटास। ये है स्मॉल पिनाटास, हम इसे डेकोरेशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। पिनाटा, ये हार्ट शेप्ड स्मॉल पिनाटास हैं। और चॉकलेट गार्निशिंग की बात करें तो ये मेरे पास कुछ चॉकलेट बार्स हैं, इससे हम चॉकलेट बार्स बना सकते हैं। और मेरे पास हार्ट शेप्ड गार्निशिंग शीट है, इसमें हम चॉकलेट मेल्ट करके हमें जो चाहिए वो डिज़ाइंस बना सकते हैं। अल्फ़ाबेट्स के और नंबर्स के भी मोल्ड्स आपको मिल जाएंगे, चॉकलेट मोल्ड्स। ये है क्यूब शेप्ड अल्फ़ाबेट मोल्ड्स और ये जो नॉर्मली हम जो यूज़ करते हैं। और यहाँ पे कुछ मेरे पास लीफ गार्निशिंग शीट्स है।
बहुत सारे बेकर्स डेकोरेशन के लिए एडिबल चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं। ये है एडिबल फ्लावर्स, इसमें आपको अलग अलग डिज़ाइंस मिल जाएँगे। फॉन्डेंट केक्स या प्लेन केक्स में आपको कई बार साइड में डिज़ाइन दी जाती है तो वो डिज़ाइन बनाने के लिए इस तरह के स्टेंसिल्स का यूज़ होता है। ये है केक स्टेंसिल्स, ये ब्रिक्स डिज़ाइन में है केक स्टेंसिल, आपको इसमें कई डिज़ाइंस मिल जाएँगे। ये जो है फ्लावर शेप, फ्लावर डिज़ाइनड है स्टेंसिल। ये केक स्टेंसिल्स ज़्यादातर एडवांस केक्स के लिए यूज़ किए जाते हैं। फ्रॉस्टिंग और आइसिंग के लिए हमें पाइपिंग बैग्स की ज़रूरत पड़ेगी। ये मेरे पास पाइपिंग बैग्स है, ये मास्टर कंपनी के पाइपिंग बैग्स है। इसमें वन पैक में हंड्रेड पीसेस होते हैं। आप इसे यूज़ करके फेंक भी सकते हैं। ये वन टाइम यूज़ के लिए होते हैं। ये है प्लास्टिक पाइपिंग बैग्स। अगर आपको आपके केक को बहुत अट्रैक्टिव और फिनिशिंग देनी है तो आप केक टॉपर्स का यूज़ करें। आजकल मार्केट में अलग अलग टॉपर्स आपको देखने को मिल जाएँगे। ये मेरे पास कुछ कपल टॉपर्स और बर्थडे टॉपर्स है। अगर आप केक में टॉपर्स का यूज़ करेंगे तो आपका केक एकदम रॉयल लगेगा।
तो ये हो गए हमारे cakematerials जो बेसिक हम केक बनाने के लिए यूज़ करते हैं। अगर आपको कुछ क्वेश्चंस हो, कुछ पूछना हो, कुछ क्वेरीज हो तो आप मेरे को इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो। मेरा अकाउंट है इंस्टा पे Tamanna's Cakes corner. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Bye bye.